नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके ही चैनल पे। और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं यहाँ पे दोस्तों E C S T ten सीजेक रिपब्लिक का आज के दिन का जो पहला मैच खेला जाने वाला है team B R N versus team U C C के बीच में। तो इस मैच में आपको काफ़ी ऐसे प्लेयर्स देखने को मिल जाएंगे जिनका सिलेक्शन दस परसेंट से भी कम है, लेकिन वो आज के मैच में हमारे लिए गेम चेंजर हो सकते हैं। बस आपको इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, पूरा देखना है। अगर आप लोग ये जानना चाहते हो कि आज के मैच में कौन सा प्लेयर बेस्ट रहेगा कैप्टन के लिए और कौन सा प्लेयर बेस्ट रहेगा वाइस कैप्टन के लिए, तो बस आपको वीडियो कंप्लीट वॉच करनी है, बिल्कुल बिना स्किप किए हुए। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्ट करूंगा, वो टीम आपको मिलेगी सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है और आपके लिए इम्पॉर्टेंट। तो सबसे पहले स्कोर कार्ड की ओर चलते हैं और देखते हैं कि दोनों टीम्स लास्ट मैच में परफॉर्म कैसा करके आई हैं। तो बात की जाए वेन्यू की, तो ये मैच वाइनर क्रिकेट ग्राउंड पे खेला जाएगा। टाइमिंग दोस्तों इस मैच की रहेगी साढ़े बारह बजे दोपहर के समय। जब आप दोनों टीम्स के पॉइंट पोजीशंस को देखेंगे तो आप पाएंगे यहाँ पे कि जो BRN और ucc team है ना, दोनों ने छः छः मुकाबले खेले और अपने दो ही दो मैच जीते और चार चार मैच अपने हार कर आए हैं। यानी कि दोनों टीम्स काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हैं और इस मुकाबले को जीतना उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी। तो दोनों टीम्स के आप कह सकते हो कि फिफ्टी फिफ्टी चांसेस रहेंगे इस मैच को विन करने के। तो एक बार दोनों टीम्स के लास्ट मैच के स्कोर कार्ड को चेकआउट कर लेते हैं। तो बात की जाए यहाँ पे टीम बर्नो की, लास्ट मैच अपना हार कर आए हैं सात रनों से। इस मुकाबले में इनकी टीम ने सबसे पहले गेंदबाजी की और अपने अपोनेंट को इक्यानवे रनों पे रोका दस ओवर के अंदर और उनके तीन विकेट इन्होंने गिरा दिए। लेकिन जब खुद इस टारगेट को चेस करने आए तो दस ओवर के अंदर ये चौरासी ही रन बना पाए और उनके चार विकेट भी गिर गए। तो इनकी ओर से जनाका और डायलन स्टेन जो कि इस टीम के कैप्टन है और सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज भी इस टीम के, दोनों यहाँ पे ओपन करने आते हैं। जनाका आठ गेंदों पे तेरह रन बना के एक बार फिर से आउट हो गए, शुरुआत मिली, इनिंग बिल्डअप नहीं कर पाए। डायलन स्टेन ने तैंतीस गेंदों पे अड़तीस रन बनाए। रियाज अफरीदी ने दोस्तों यहाँ पे चौदह गेंदें खेली, पच्चीस रन बनाए। काशिफ अली दो गेंदों पे बिना खाता खोले आउट हो गए, लेकिन एक ये ऐसा प्लेयर है जिस दिन इसका दिन रहेगा बैटिंग बॉलिंग दोनों से कमाल करेगा। अरुण वासुदेवन दो गेंदों पे एक और अंसर नाजिर एक गेंद पे एक रन बना पाए। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे जनाका रहेंगे, डायलन स्टेन, अफरीदी, काशिफ और अरुण। तो ये पांच बैट्समैन जो है वो यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि इन पांचों में तीन ऐसे प्लेयर हैं जो आपको बॉलिंग करके दे सकते हैं।
गेंदबाजी की बात की जाए तो आप पाएंगे कि यहाँ पे के अली ने बॉलिंग नहीं की, लेकिन आज हो सकता है कि बॉलिंग करा जाए। रियाज अफरीदी इस टीम के सबसे अच्छे गेंदबाज हैं, दो ओवर का बॉलिंग स्पेल डाला, दस रन दिए, विकेट हालांकि नहीं मिला। अरुण वासुदेवन को ये विकेट मिल गया, इसके अलावा संदीप तिवारी को विकेट मिल गया और कन्हैया लाल को विकेट मिल गया। युग वॉरियर ने गेंदबाजी काफ़ी महंगी साबित मतलब महंगी की, तो आज हो सकता है कि इनका कुछ स्पेल यहाँ पे काशिफ अली को मिल जाए, एक आधा स्पेल। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इनके ओपोनेंट टीम की। अगर बात की जाए ucc तो ये भी अपना पिछला मैच पाँच विकेट से हार कर आए हैं। इस मुकाबले में इनकी टीम दस ओवर के अंदर मात्र चौंसठ ही रन बना पाई और नौ विकेट गिरा दिए अपने इन्होंने। जब बारी है इस टारगेट को डिफेंड करने की तो ऐसा ये कर नहीं पाए। ओपोनेंट ने इनके दिए गए टारगेट को नब्बे ओवर के अंदर ही चेस कर दिया और ये सिर्फ उनके पाँच ही विकेट गिरा पाए। तो उनकी ओर से ए शर्मा और यहाँ पे पीयूष सिंह बघेल ओपन करने आए। ए शर्मा का बैटिंग ऑर्डर चेंज किया गया, अक्सर ही यहाँ पर आते थे टू डाउन, लेकिन इनको ओपन के लिए भेजा गया, फिर भी ये फ्लॉप हो गए। बाकी पीयूष सिंह बघेल जो कि इस टीम के सबसे अच्छे बल्लेबाज हैं, इस मैच में इनका बल्ला नहीं चला, पंद्रह गेंदों पे सोलह। प्रमोद बगोली जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कराते हैं, लेकिन इस मैच में बिना खाता खोले आउट हो जाते हैं। अभिमन्यु सिंह इस टीम के कैप्टन है, ये पाँच गेंदों पे तीन। घनश्याम कुमार दोस्तों दो गेंदों पे एक। अमित पांगराकर बारह गेंदों पे सोलह रन बनाते हैं। श्यामल जोशी तेरह पे आठ। रवि गोरहे तीन पे दो। जाहिद इकबाल चार पे तीन। अमनदीप बिंद्रा एक गेंद बिना खाता खोले और अर्पण शुक्ला तीन गेंद चार रन। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन है मेरे हिसाब से वो पीयूष सिंह बघेल, प्रमोद बगोली, अभिमन्यु सिंह, घनश्याम कुमार और अमित पांगरकर। ये चार या पांच ऐसे बैट्समैन हैं जिनमें से आप किन्हीं दो या तीन को सेलेक्ट करके चल सकते हो। जब बात बारी आई इनकी गेंदबाजी की तो वहाँ पे इन्होंने अपोनेंट के पाँच विकेट गिराए और इनके पांचों गेंदबाजों ने विकेट निकाले। देख सकते हो अमनदीप बिंद्रा को भी ये विकेट मिला, बगोली को भी विकेट मिला, जाहिद इकबाल को विकेट मिला, अर्पण शुक्ला को मिला और घनश्याम कुमार को भी मिला। और इन्होंने अपने पाँच ही गेंदबाजों का इस्तेमाल भी किया। तो इनमें से ही किसी आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तो उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लेना। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं सबसे पहले ऐप की ओर, जहाँ पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं।
तो विकेट कीपिंग सेक्शन में आपके सामने यहाँ पे तीन से चार विकेट कीपर है। इन चारों में देखिए अंसर बैटिंग काफ़ी ज़्यादा नीचे करते हैं, इंपॉर्टेंट रही है। अभिमन्यु सिंह अपनी टीम के कैप्टन है, लेकिन एक भी मैच में कैप्टनसी इनिंग इनसे आई नहीं है। घनश्याम कुमारी सबसे बेहतर ऑप्शन है, विकेट कीपिंग सेक्शन में ज़रूर है, लेकिन आपको दो ओवर की बॉलिंग करके दे रहे हैं लास्ट के मैचेस में और अच्छी खासी बैटिंग भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर अभी के लिए जो सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे रहेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से वो जी कुमार रहेंगे। तो हम दोस्तों यहाँ पे इनको ही पिक करके चलेंगे। बैटिंग की बात की जाए तो यहाँ पर देखिए पीयूष सिंह बघेल इंपॉर्टेंट रहेंगे। युग वॉरियर ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है, चाहो जो ट्राई कर सकते हो, दो ओवर की बॉलिंग मिल रही है इनको। बाकी बगोली को मैं पिक करूंगा जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कराते हैं। और लास्ट बैट्समैन हमारे डायलन स्टेन और एक दो बैट्समैन और हैं आपके सामने, जनाका और यहाँ पे काशिफ। तो इनमें से किसी एक को आपको ट्राई करना है। तो काफ़ी लोग जनाका को पिक करेंगे, इनका परफॉर्मेंस हर एक मैच में ठीक ठाक रहता है, पंद्रह बीस पॉइंट इनके एवरेज कर देंगे। लेकिन मैं काशिफ को पिक करके जाऊँगा, काफ़ी कमाल का ऑलराउंडर है, बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग कर लेता है। तो यहाँ पर मैंने चार मैंने इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स को मतलब बैट्समैन को पिक करके रखा है। आप चाहो तो यहाँ पर जनाका को भी ट्राई कर सकते हो, पाँच मैन यहाँ पे बैट्समैन के साथ जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से देखिए अगर मुस्तफ़ा नवाब खेलते हैं तो ucc के विन करने के चांसेस यहाँ पे थोड़े से बढ़ जाएंगे, अगर नहीं खेलेंगे तो ए कुमार वासुदेव। इसके अलावा यहाँ पे टी कन्हैया लाल, आप चाहो तो इनको सेलेक्ट कर सकते हो। हर एक मैच में इन्होंने बॉलिंग की हुई है, लेकिन विकेट इनको इतने मिले नहीं है, इस मैच में भी इनको सेलेक्ट करके नहीं जाऊंगा। आप जाना चाहो जा सकते हो, स्पिनर हैं, मैच को बना सकते हैं, गेम को बदल सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर एक ही ऑलराउंडर को पिक करूँगा, ए कुमार वासुदेव। बॉलिंग से देखिए यहाँ पर जय सिंह राठौर एक मैच में तो ओपन ही करने आ गए थे, लास्ट मैच में कुछ खास मिला नहीं, देख सकते हो ओपन करने आ गए तो बत्तीस रन भी बना दिए। टी टेन है भाई, कुछ भी हो रहा है यहाँ पे। बाकी यहाँ पर अभी के लिए इस तिवारी को पिक करेंगे, अगर एन अहमद खेलेंगे तो मैं एन अहमद को पिक करूँगा। इसके अलावा अर्पण शुक्ला, जाहिद इकबाल और लास्ट वाला मेरे यहाँ पे ए बिंद्रा रहेंगे। बाकी आप आर अफरीदी को ट्राई करना चाहो तो कर लेना। तो यहाँ पर दोस्तों मेरी जो टीम है वो यहाँ पे रेडी हो चुकी है। दोनों ही टीम्स अभी तक सिर्फ दो ही दो मैचेस जीती हैं, तो दोनों टीम्स के लिए ये मैच जीतना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। छः प्लेयर पिक करके रखे हैं मैंने टीम brn के, पाँच प्लेयर पिक करके रखे हैं ucc के। कॉम्बिनेशन की बात की जाए, one wicket keeper, five batsman, one allrounder, four bowler का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाया जाए? कैप्टन यहाँ पर देखिए आप पी बघेल को काफ़ी लोगों ने बनाया है, आप भी बना सकते हो, बिल्कुल इसमें कोई भी डाउट नहीं है। लेकिन मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़े से अलग रहेंगे। कैप्टन मेरे यहाँ पे बगोली रहेंगे जो कि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग कराते हैं, वाइस कैप्टन बघेल रहेंगे। बाकी आर अफरीदी भी काफ़ी अच्छी ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, क्योंकि वन डाउन बैटिंग और दो ओवर की बॉलिंग ये भी देते हैं। अभी के लिए तो मेरे captain Bagoli, vice captain P Baghel रहेंगे। तो मेरी दोस्तों टीम रेडी हो गई है, इसको सेव कर देते हैं। एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। सेम टीम के साथ दोस्तों स्मॉल लीग ज्वाइन करेंगे, सेम टीम के साथ दोस्तों ग्रैंड लीग ज्वाइन करेंगे। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लें और जहां पर भी आप लोग इन्वेस्टमेंट करने वाले हो वहां पर जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हो। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन है और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं और आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पे मिल जाएगा।
तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटा दबा लेना आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलेंगे आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।